हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे CrpC की धारा 128 के बारे में। यदि आप CrpC से रिलेटेड पिछली धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें। आई बटन पर क्लिक करेंगे तो यहां से आपको CrpC के पिछले वीडियो मिल जाएंगे। हम बात करते हैं CrpC की धारा 128 के बारे में। ये कहती है भरण पोषण के आदेश का प्रवर्तन। प्रवर्तन यानी कि लागू होना। भरण पोषण के आदेश का प्रवर्तन यानी कि भरण पोषण का जो आदेश CrpC की धारा 125 के अंतर्गत दिया गया है उसका लागू होना, कि वह किस प्रकार से लागू होगा इसके संबंध में बताया गया। यहां पर लिखा हुआ है कि भरण पोषण अथवा अंतरिम भरण पोषण और कार्रवाई संबंधी खर्चे जो भी स्थिति हो, यानी कि भरण पोषण की स्थिति हो सकती है, कार्रवाई के खर्चों की स्थिति हो सकती है, यानी कि न्यायालय में यदि किसी व्यक्ति ने जो है दावा लगाया है भरण पोषण के लिए तो उसमें खर्चा होता है, तो उस खर्चे की स्थिति हो या भरण पोषण की स्थिति हो, जो भी स्थिति हो के आदेश की प्रति, यानी कि Magistrate ने भरण पोषण का जो आदेश दिया है उस आदेश की प्रति उस व्यक्ति को या उसके किसी संरक्षक को या उसके द्वारा बताए गए किसी व्यक्ति को यदि कोई हो तो उसको जो है निःशुल्क प्रदान की जाएगी। यानी कि सीधा सीधा ये बात है कहने का कि यदि कोई भरण पोषण का आदेश दिया गया है तो उस आदेश की एक कॉपी उस पक्षकार को फ्री में दी जाएगी, उसका कोई पैसा नहीं लिया जाएगा। किसको दी जाएगी? जिसके लिए आदेश किया गया है, पीड़ित व्यक्ति के को जो है उस आदेश की प्रति फ्री में दी जाएगी। या तो वह आदेश की प्रति पीड़ित व्यक्ति को दी जा सकती है, जिसके पक्ष में आदेश किया गया है उसको दी जा सकती है, या उसके संरक्षक को दी जा सकती है, यदि कोई हो तो उसको दी जा सकती है, या उस व्यक्ति को जिसे भरण पोषण के लिए भत्ता अथवा अंतरिम भरण पोषण के लिए भत्ता और कार्रवाई संबंधी खर्चे जो भी स्थिति है उसको दी जा सकती है। और यह प्रति जो है निःशुल्क दी जाएगी, फ्री में दी जाएगी, इसका कोई चार्ज उस व्यक्ति से नहीं लिया जाएगा, उस पीड़ित व्यक्ति से नहीं लिया जाएगा, उस व्यक्ति से नहीं लिया जाएगा जिसके पक्ष में यह आदेश किया गया है, भरण पोषण संबंधी आदेश या खर्चे संबंधी आदेश किया गया है, उसको निःशुल्क उपलब्ध कराई जाएगी। और ऐसे आदेश का प्रवर्तन यानी कि इस आदेश को लागू भी करवा दिया जाएगा। अब सिर्फ आदेश दे दिया गया है तो ऐसा थोड़ी कि आदेश दे करके न्यायालय फ्री हो गया। यदि आदेश दे करके न्यायालय फ्री हो जाता है तब ऐसे समय में इस आदेश का कोई मूल्य ही नहीं रहेगा यदि वह व्यक्ति भरण पोषण देने में आनाकानी करता है जिसके विरुद्ध ऐसा आदेश पारित किया गया।
और वह भरण पोषण नहीं देता है, तब ऐसे समय में प्रॉब्लम उस व्यक्ति को होगी जिसके लिए आदेश किया गया है। तो फिर आदेश करने का मतलब क्या होगा यदि उसका प्रवर्तन नहीं कराया गया हो, उसको लागू नहीं करवाया गया हो? तब ऐसे समय में ऐसे आदेश का प्रवर्तन किसी ऐसे स्थान में जहां वह व्यक्ति है जिसके विरुद्ध ऐसा आदेश दिया गया है, किसी Magistrate द्वारा पहचान के बारे में और देय भत्तों के बारे में, देय खर्चों के बारे में, जैसी भी स्थिति हो उसके बारे में, यदि वह व्यक्ति जिसके विरुद्ध भरण पोषण का आदेश दिया गया है और वह व्यक्ति भरण पोषण नहीं दे रहा है, तब ऐसे में न्यायालय का समाधान हो जाने पर भरण पोषण करवाया जा सकता है, समाधान हो, हो जाने पर ऐसा किया जा सकता है न्यायालय के माध्यम से। तो CrPC की धारा 128 के बारे में हमने अध्ययन किया। यदि आप CrPC से रिलेटेड या आईपीसी से रिलेटेड समस्त धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं, पूरी की पूरी आईपीसी या पूरी की पूरी CrPC पढ़ना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर क्लिक करें। आई बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको पूरी की पूरी आईपीसी और पूरी की पूरी CrPC मिल जाएगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।